हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel DK PathShala में स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल देख ही लिया होगा, दोस्तों जो हमारी सीरीज चल रही है आपकी UPGK की एक हज़ार क्वेश्चन की, उसका ये आपका चौथा पार्ट है, जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सॉल्व कराएंगे UPGK से संबंधित, जो कि जितने भी आपके आने वाले एग्जाम है, चाहे आपका UPPCS का एग्जाम हो प्री का, चाहे आपका UP RO ARO का एग्जाम हो, चाहे आपका यूपी ट्रिपल सी कोई एग्जाम जैसे बीडीओ री एग्जाम आपका होने वाला है, या आपका बीडीओ की नई भर्ती, बीपीओ की भर्ती, जूनियर असिस्टेंट, यानी जहां भी आपका UPGK पूछा जाता है, चाहे आपका UPSI, यूपी कांस्टेबल, सभी के लिए आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। इससे पहले दोस्तों हमने तीन पार्ट आपके लिए ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं और इसमें देखिए कम से कम मांग चलेगी कि आपको पचास वीडियो के आसपास आपको मिलेंगे एग्जाम से पहले। मेरी कोशिश पूरी रहेगी जितने भी क्वेश्चन है सब आपको, जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है UPPCS जो आपका एग्जाम होने वाला चौदह मई को, उससे पहले सारे क्वेश्चन आपको UPGK के कवर करा दी जाएँ। और जल्दी दोस्तों एक दो दिन में आपका UPGK का करंट अफेयर, यूपी का करंट अफेयर मिलने वाला है, जिसमें मैं आपको जुलाई से लेकर के अब तक यानी मार्च तक जितने भी करंट अफेयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो सारे आपको कवर करा दूंगा यूपी से संबंधित। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों पहला क्वेश्चन आपका है, यहाँ पर आपको सही मिलान करना है। ये रुद्रप्रयाग है, अलकनंदा नंदाकिनी, नंदप्रयाग अलकनंदा मंदाकिनी, कर्णप्रयाग भागीरथी अलकनंदा, देवप्रयाग अलकनंदा पिंडार। ये क्वेश्चन दोस्तों कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर कैसे मिलेगा। अगर हम बात करें रुद्रप्रयाग की तो दोस्तों ये मिलेगा आपका अलकनंदा मंदाकिनी से, यानी कि पहले का दूसरा, यानी कि अलकनंदा मंदाकिनी का जो संगम स्थल है वो आपका रुद्रप्रयाग है। फिर नंदप्रयाग ये मिलेगा आपका अलकनंदा नंदाकिनी से। उसके बाद आपका कर्णप्रयाग मिलेगा ये आपका अलकनंदा पिंडार से, और देवप्रयाग मिलेगा आपका भागीरथी अलकनंदा से, यानी कि पहले का दूसरा, ये आपका ऑप्शन सी इसमें करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों बच्चों को इसमें कन्फ्यूजन होता है कैसे आपको याद रखना है। सबसे पहले दोस्तों देखिए हम बात करते हैं कर्णप्रयाग की, कैसे आपको याद रखना है। इसमें क्या मिल रहा है, देखो जो आपका अलकनंदा है वो तो सब में आ रहा है, ठीक है, साथ में पिंडार आ रहा है इसमें। देखिए कर्ण में देखो आपका ये अड़े हैं और आपका पिंडार में अड़े हैं, लेकिन इसमें आपका आधा अड़े आ रहा है। ठीक है, तो इस तरह से आप इनको याद रख सकते हो। और बात करें नंद प्रयाग की, देखिए नंद में यहाँ पर नंद आ रहा है और यहाँ पर भी आपका नंद आ रहा है, ठीक है, नंदाकिनी में। तो ये दो चीज़ आपको याद हो गई, नंद प्रयाग वाला याद हो गया, दूसरा वाला और तीसरा याद हो गया। अब देखिए बचता है देवप्रयाग और रुद्रप्रयाग। यहाँ पर देखिए रुद्रप्रयाग में, ठीक है, यहाँ पर दया आ रहा है और इसमें आपका मंदाकिनी में भी दया आ रहा है, तो ये मिल गया आपका। बचा आपका देवप्रयाग। अब देखिए आप सोचो देव में भी आ रहा है आपका दय, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखनी है आपको, देव में क्या देखिए, देव मतलब हो गया आपका देवता, ठीक है। देवता कौन बनते हैं, जिनकी किस्मत अच्छी हो, भाग जिनका अच्छा होता है, यानी भाग यानी कि भागीरथी। इस तरह से इसको आप याद रख सकते हो। अभी इस तरह से अगर याद हो कभी जिंदगी में इसको आप नहीं भूलोगे, ठीक है। अगला आपका यूपी में निम्न में से सर्वाधिक जनसंख्या वाला धर्म कौन सा है? ईसाई, सिख, जैन, बौद्ध। तो दोस्तों इनमें बात की जाए ऑप्शन में तो वो आपका सिख है, यानी कि ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। लगभग जो जन-, जो जनसंख्या आपकी है सिख की वो zero point four पाँच, जीरो पॉइंट फोर परसेंट के आसपास है, ठीक है। सबसे ज़्यादा बात करें जो धर्म है यूपी में दोस्तों वो आपका हिंदू धर्म है, जिसकी जनसंख्या लगभग आपकी अस्सी दशमलव छः परसेंट जनसंख्या आपकी हिंदू धर्म की। दूसरे पर आपका आता है मुस्लिम, जो कि आपकी अठारह दशमलव पाँच परसेंट। तीसरे पर आपका सिख हो गया। इसके बाद दोस्तों आपका आता है चौथे पे ईसाई, ईसाई धर्म, फिर आपका आता है जैन और फिर आपका बौद्ध। ठीक है, ये क्रम है आपको ध्यान रखना है। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, आप सुनते हो ना हिंदी मुस्लिम सिख ईसाई आपस में सब भाई भाई, तो इस तरह याद, याद रख सकते हो उसको, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई फिर जैन बौद्ध, ये आपका हो गया। अगला आपका कि रानी लक्ष्मीबाई केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? रायबरेली, अलीगढ़, लखनऊ, झांसी। तो दोस्तों ये आपका झांसी में है, यानी कि ऑप्शन डी इसमें आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका कि यूपी का पहला ग्राम वन कहाँ स्थापित है? मिर्जापुर, सोनभद्र, बरेली, सीतापुर। तो दोस्तों वो आपका है सोनभद्र में, यानी कि ऑप्शन बी। कौन सा गांव है सोनभद्र का आपका? बेलहट्टी गांव, बेलहट्टी गांव ये आपका है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका कि डायस्पोर के उत्पादन में यूपी का भारत में कौन सा स्थान है? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। तो दोस्तों डायस्पोर के उत्पादन में यूपी का भारत में पहला स्थान है, यानी कि ऑप्शन ए इसमें आपका करेक्ट हो जाएगा। छठा है आपका कि यूपी का सबसे छोटा पक्षी विहार कौन सा है, ये आपको बताना है। शेखा पक्षी विहार, सांडी पक्षी विहार, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार या आपका बखीरा पक्षी विहार। तो दोस्तों वो आपका शेखा पक्षी विहार है, यानी कि ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। कहाँ है आपका? ये आपका अलीगढ़ में है। और जो सांडी पक्षी विहार है ये आपका हरदोई में है, हरदोई। और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार ये आपका प्रतापगढ़ में है। और बखीरा पक्षी विहार आपका है संत कबीर नगर में, संत कबीर नगर। आगे चलते हैं आपका अगला आपका पार्वती अरंगा वन्य जीव विहार कहाँ है? बांदा में, बहराइच में, लखीमपुर खीरी में या आपका गोंडा में। तो दोस्तों पार्वती अरंगा वन्य जीव विहार जो आपका गोंडा में है, यानी कि ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। और बात करें आपका बहराइच में कौन सा है, तो बहराइच में दोस्तों आपका है कतरनिया हाथ, कतरनिया घाट, सॉरी कतरनिया घाट वन्यजीव विहार जो आपका वो आपका बहराइच में है। और लखीमपुर, लखीमपुर खीरी में दोस्तों आपका है किशनपुर, किशनपुर वन्यजीव विहार, ठीक है। और एक दोस्तों आपका चित्रकूट में है, वो ध्यान रखना है आपको। चित्रकूट कौन सा आपका? वो है आपका रानीपुर वन्यजीव विहार, वो आपका चित्रकूट में है। अगला आपका कि यूपी की सर्वाधिक लंबी नहर कौन सी है? पूर्वी यमुना नहर, ऊपरी गंगा नहर, निचली गंगा नहर या आपका शारदा नहर। तो दोस्तों यूपी की जो सर्वाधिक लंबी नहर है वो दोस्तों आपकी शारदा नहर है, जो कि आपका शारदा नदी से निकलती है। कहाँ से निकलती है? आपका चंपावत के वनवासा से निकलती है, जो कि आपका यूपी, उत्तराखंड और नेपाल की सीमा पर है, ठीक है। फिर दोस्तों बात करते हैं, अगर हम बात की जाए यहाँ पे आपकी पूर्वी यमुना नहर की, तो दोस्तों ये निकलती है आपकी सहारनपुर से, सहारनपुर। और दोस्तों यहाँ पर ध्यान रखना जो पूर्वी यमुना नहर है आपकी यूपी की सबसे पुरानी नहर है, यूपी की सबसे पुरानी नहर जो आपकी ऊपरी गंगा नहर है ये आपका हरिद्वार से निकलती है, हरिद्वार में, और निचली गंगा नहर निकलती है आपकी बुलंदशहर, बुलंदशहर के नरोरा में, नरोरा। अगला क्वेश्चन आपका है कि यूपी का एकमात्र परमाणु संयंत्र किस जिले में है? अलीगढ़, गाजियाबाद, मेरठ, बुलंदशहर। तो दोस्तों वो आपका बुलंदशहर में है, अभी बताया मैंने आपको नरोरा में, बुलंदशहर के नरोरा में। अगला आपका है कि माता टीला जल विद्युत परियोजना किस नदी पर बनी है? बेतवा, असन, रिहिंद और आपके इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों वो बनी है आपकी बेतवा नदी पर, ललितपुर में, ललितपुर जिले में। अगला क्वेश्चन आपका है कि चीनी उत्पादन में यूपी का भारत में कौन सा स्थान है? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। तो दोस्तों हाल फिलहाल में अभी अगर बात की जाए तो यूपी का भारत में पहला स्थान है चीनी उत्पादन में, और दूसरा आपका महाराष्ट्र का है। अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका कि यूपी का प्रमुख औद्योगिक नगर कौन सा है? लखनऊ, वाराणसी, गाजियाबाद या कानपुर। तो दोस्तों वो है आपका कानपुर, यानी कि ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला आपका national institute of fashion technology कहाँ है? रायबरेली, झांसी, मेरठ, फिरोजाबाद। तो दोस्तों ये आपकी है रायबरेली में। दोस्तों पहले मैं बता चुका हूँ आपको जितने भी आपके शोध संस्थान वगैरह हैं वो आपको पढ़ लेने, क्योंकि वहाँ से आपके एग्जाम में चाहे पीसीएस का एग्जाम हो तो एक क्वेश्चन बनने का चांस आपका रहता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं आपका कि Indian institute of vegetable research कहाँ स्थित है? मेरठ में, आगरा में, वाराणसी में, कानपुर में। तो दोस्तों ये आपका वाराणसी में है, Indian Indian institute of vegetable research, option C आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला आपका यूपी में एल्युमिनियम उद्योग का प्रमुख केंद्र कौन सा है? बरेली, फिरोजाबाद, कानपुर या आपका सोनभद्र। तो दोस्तों वो है आपका सोनभद्र, यानी कि ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, सोनभद्र में जगह आपकी देखी होगी रेणु रेणुकूट, जो इसके लिए फेमस है आपका एल्युमिनियम उद्योग के लिए, रेणुकूट। ठीक है, और दोस्तों बरेली की बात करें, ये फेमस है आपका कृत्रिम रबर के लिए, कृत्रिम रबर के लिए। और पता होगा फिरोजाबाद किससे फेमस है आपका चूड़ियों के लिए, क्योंकि यहाँ पर चूड़ियाँ बहुत ज़्यादा संख्या में आपकी बनाई जाती हैं। और कानपुर की बात की जाए, ये आपका चमड़ा उद्योग के लिए फेमस है, चमड़ा उद्योग के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि यूपी में प्रथम रेलगाड़ी कब चलाई गई थी? अठारह सौ तिरपन में, पचपन में, अठारह सौ सत्तावन में, अठारह सौ उनसठ में। तो दोस्तों यूपी में जो पहली रेलगाड़ी चली थी वो चली थी आपकी अठारह सौ उनसठ में, यानी कि ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। कहाँ से कहाँ चली थी? ये दोस्त चली थी आपकी इलाहाबाद से लेकर कानपुर के बीच, इलाहाबाद से कानपुर। ठीक है, और बात करें बात करें भारत की, तो भारत में चली थी पहली रेलगाड़ी आपकी अठारह सौ तिरपन में। ठीक है, किसके कार्यकाल में? लॉर्ड डलहौजी के कार्यकाल में चली थी। और कहाँ से कहाँ चली थी आपकी? मुंबई से लेकर थाने के बीच, मुंबई से थाने के बीच।
अगला आपका कि कौन से प्रदेश को बौद्ध बौद्ध धर्म का पालना कहा जाता है? यूपी को, एमपी को, बिहार को, राजस्थान को। तो दोस्तों वो कहा जाता है यूपी को। अब क्यों कहा जाता है? क्योंकि दोस्तों गौतम बुद्ध जो थे उन्होंने अपना जो मैक्सिमम समय था वो आपका यूपी में बताया था, ठीक है, इसलिए इनको कहा जाता है बौद्ध धर्म का पालना। और ये भी कह चुका हूँ दोस्तों, बौद्ध धर्म और जैन धर्म इन दोनों से एक क्वेश्चन आपका हंड्रेड परसेंट बनने वाला है UPPCS के एग्जाम में प्री में, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी होगी। अगला क्वेश्चन बात करते हैं आपकी कि किस मुगल सम्राट का अकबर का, किसी मुगल सम्राट का मकबरा जो आपका सिकंदरा में है? अकबर, बाबर, हुमायूं और आपका जहांगीर। तो दोस्तों मकबरा सिकंदरा में जो है वो आपका अकबर का है, यानी कि ऑप्शन इसमें आपका करेक्ट हो जाएगा। बाबर की बात की जाए दोस्तों, इसका मकबरा आपका काबुल में है। हुमायूं कहाँ है? ये आपका दिल्ली में, अगर आपने देखा होगा तो दिल्ली में। जहांगीर का आपका लाहौर में, ठीक है। और शाहजहां की बात की जाए, शाहजहां का मकबरा कहाँ है? ये आपका आगरा में। और फिर दोस्तों एक बचता है आपका औरंगजेब, औरंगजेब का मकबरा आपका औरंगाबाद में, औरंगाबाद, ठीक है। अगला है आपका आनंद भवन कहाँ अवस्थित है? आगरा, वाराणसी, कानपुर, इलाहाबाद। तो दोस्तों आनंद भवन जो ये आपका इलाहाबाद में है, यानी कि ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला आपका लॉर्ड कॉर्नवालिस का मकबरा कहाँ है? बरेली, बलिया, गाजीपुर, सीतापुर। तो दोस्तों ये एकमात्र ऐसा वायसराय आपका या गवर्नर जनरल हुआ है कि जिसका मकबरा जो है आपका भारत में, वो है आपका गाजीपुर में, यूपी के गाजीपुर में। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला आपको सही मिलान करना है कि लकड़ी के खिलौने, खेल का सामान, पीतल की मूर्तियाँ, दियासलाई उद्योग, मथुरा, बरेली, वाराणसी, मेरठ, ये आपको मैच करना है। अब देखिए दोस्तों लकड़ी के खिलौने जो किस लिए फेमस है? वाराणसी में बनते हैं। खेल का सामान कहाँ बनता है आपका पता होगा, मेरठ में बनता है। पीतल की मूर्तियाँ मथुरा में, और दियासलाई उद्योग कहाँ है आपका? बरेली, यानी पहले का तीसरा, ठीक है, पहले का तीसरा। तो यहाँ पर देखो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, दूसरे का चौथा और तीसरे का पहला और चौथे का दूसरा। अगला क्वेश्चन आपका है कि सही मिलान करना है आपको अंबेडकर नगर, अकबरपुर, कानपुर देहात, अकबरपुर माटी, जालौन उरई, सिद्धार्थनगर, नौगढ़, ठीक है। ये दोस्तों कुछ आपके जिले दे रखे हैं और इनका साथ में रखा मुख्यालय कहाँ है। अगर हम दोस्तों बात करें हम आपका अंबेडकर नगर की बात की जाए अगर आपसी आपकी, तो इसका जो आपका मुख्यालय वो आपका अकबरपुर में है, यानी कि पहले का पहला। कानपुर देहात का ये आपका अकबरपुर माटी, जालौन का उरई में है, सिद्धार्थनगर का आपका नौगढ़ में है, यानी कि पहले का सेम मिल जाएगा एक दो तीन चार, यानी कि ऑप्शन ए इसमें आपका करेक्ट हो गया। अगला आपका निम्नलिखित में से कौन सुमिलित नहीं है? गंगा वाराणसी, गोमती सुल्तानपुर, हिंडन गोरखपुर, सरयू अयोध्या। तो दोस्तों गंगा नदी किनारे है वाराणसी, सही है। गोमती सुल्तानपुर के किनारे, नहीं सुल्तानपुर गोमती नदी किनारे, ये सही है। हिंडन दोस्तों जो दोस्तों जो ये आपका गलत है, यानी कि ऑप्शन सी इसमें करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि जो हिंडन नदी है उसके किनारे आपका गाजियाबाद अवस्थित है, गाजियाबाद। और गोरखपुर किस नदी किनारे पर बसा हुआ आपका? ये बसा हुआ आपका राप्ती।
दोस्तों यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना, ये राप्ती ताप्ती नहीं है आपका, ठीक है। और सरयू नदी किनारे क्या बसा हुआ आपका अयोध्या, इतना आपका हो गया। अगला आपका यहाँ पर सही मिलान करना है आपको चौबीसवें में कि माघ मेला वृंदावन, झूला मेला इलाहाबाद, पशु मेला वटेश्वर, देवा मेला आपका बाराबंकी। तो दोस्तों जो आपका माघ मेला वो लगता है आपका इलाहाबाद में, तो पहले का दूसरा, और झूला मेला लगता है आपका वृंदावन में, पशु मेला लगता है आपका वटेश्वर में, और देवा मेला लगता है आपका बाराबंकी में। यानी कि आपको हो जाएगा पहले का दूसरा, दूसरे का पहला, और तीसरे का तीसरा, चौथा चौथा, यानी कि ऑप्शन डी दो एक तीन चार। अगला क्वेश्चन आपका है कि यहाँ पर दोस्तों कांग्रेस के अधिवेशन दे रखे हैं आपका वर्ष और स्थान दे रखा है कि अठारह सौ बानवे का जो अधिवेशन था वो आपका इलाहाबाद में हुआ, सही है। उन्नीस सौ पाँच का सूरत में, दोस्तों ये गलत है आपका, सूरत में हुआ था आपका उन्नीस सौ सात का। और बात करें हम उन्नीस सौ पाँच की, दोस्तों उन्नीस सौ पाँच का हुआ था आपका वाराणसी में, और उन्नीस सौ छत्तीस का हुआ लखनऊ में, उन्नीस सौ छियालीस का आपका हुआ था मेरठ में, और बाकी सब आपके सही सुमेलित हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। लेकिन दोस्तों अब तक हमने चार वीडियो अपलोड की है आपकी UPGK की, और साथ ही अगर बात की जाए जीके जीएस की टेस्ट सीरीज की, तो उसकी अब तक अठारह वीडियो अपलोड कर दी गई हैं। लेकिन दोस्तों आप लोगों की तरफ से रिस्पॉन्स नहीं मिल पा रहा है, ठीक है। देखिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर किया करें और साथ ही अपने अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, क्योंकि दोस्तों हमको एक वीडियो बनाने में लगा, यानी कि मैं अगर आपको पच्चीस क्वेश्चन सॉल्व कराता हूँ तो उसमें कम से कम तीन से चार घंटे की मेहनत लगती है। तो पहले खुद पढ़ना पड़ता है, फिर क्वेश्चन नोट करने पड़ते हैं आपके, ठीक है। उसको क्या होता है, टाइप करना पड़ता है, टाइप भी मैं खुद करता हूँ, फिर आपको वीडियो बनाना पड़ता है, फिर उसको अपलोड करना पड़ता है। तो इस तरह से कम से कम तीन से चार घंटे की मेहनत लगती है एक वीडियो बनाने में। लेकिन आप लोगों की तरफ से रिस्पॉन्स नहीं मिलता तो वीडियो बनाने का मन नहीं करता है, ठीक है। तो अगर कोई आपका सवाल हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो में लगता है कोई सुधार जरूरत है तो भी आप बता सकते हो कमेंट करके। Thank you for watching.